हेलो गाइज, आज की जो वीडियो है वो Delhi University Questions Paper के ऊपर है। यहाँ पर मैं आप लोगों से बात करूँगा जेनरिक इलेक्टिव सोशियोलॉजी। ठीक है, अब एक चीज़ मैं बता दूँ, जिन बच्चों के पास जी सोशियोलॉजी है और फैमिली एंड इंटीमेसी सब्जेक्ट आपके पास अगर मिला है, ठीक है, हो सकता है ये सब्जेक्ट आपको फर्स्ट सेमेस्टर में मिले, हो सकता है सेकंड सेमेस्टर में मिले, हो सकता है थर्ड में मिले, हो सकता है फोर्थ में मिले, फिफ्थ सिक्स सेवन एट। ठीक है, ये डिपेंड करता है आपके कॉलेज आपको ये जी सोशियोलॉजी का सब्जेक्ट कब प्रोवाइड कर रहा है। अगर आपके पास जी सोशियोलॉजी में फैमिली एंड इंटीमेसी सब्जेक्ट है तो यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर रहा हूँ। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बता दूँ, ये 2018 का क्वेश्चन पेपर है और एक है 2019 का। ठीक है, अब एक और चीज़ यहाँ पे देखने को मिलेगी, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा सेकंड सेमेस्टर। यहाँ आपको घबराना नहीं है, यहाँ पर इस जिस कॉलेज से मैंने ये निकाला है ना, वहाँ पे इस सेकंड सेमेस्टर में पढ़ाया जाता था। ठीक है, ये चीज़ ध्यान रखो। अब ये डिपेंड करता है, क्या पता आपका कॉलेज थर्ड सेमेस्टर में दे रखा हो सब्जेक्ट आपको, हो सकता है आपको फर्स्ट सेमेस्टर में ही मिल गया हो। ठीक है, डिपेंड करता है, बस सब्जेक्ट आपका ये सेम होना चाहिए। यहाँ पे नेम जो है फैमिली एंड इंटीमेसी और सोशियोलॉजी सब्जेक्ट है ना, बीए ऑनर्स के लिए है, बीएससी है, बीकॉम है, जिन बच्चों के पास बेसिकली जी में सोशियोलॉजी है। ठीक है, 75 नंबर का यहाँ पेपर है जो पहले आता था। ठीक है, यहाँ पे जो है कितने क्वेश्चन हैं, सभी चार प्रश्न, देखो यहाँ सभी प्रश्नों के अंक समान हैं और किन्हीं चार प्रश्नों के हमें उत्तर देने हैं। ठीक है, यानी हमें जो है सेवन क्वेश्चन हैं, यहाँ सेवन में से हम ये कितने करने हैं, फोर करने हैं। अब यहाँ पे मैं बात कर लेता हूँ, पहला क्वेश्चन है, इन्होंने बोला है family is a natural community, critical examine this statement from historical and anthropological perspective. ठीक है, परिवार एक प्राकृतिक समुदाय है, इस कथन का ऐतिहासिक व मानवशास्त्रीय परिप्रेक्ष्यों द्वारा आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है, इन्होंने बोला है, क्या नाम है, does the choice of an alternative sexuality automatically exit yo you from the institution of family, discuss. क्या एक वैकल्पिक यौनिकता का चयन आपके परिवार की संस्था से स्वचालितता पूर्वक बाहर कर देता है, विवेचना कीजिए। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है यहाँ पे, what are the significance practice and benefit on a marriage a Hindu household, give example. ठीक है, एक हिंदू गृहस्थी में विवाह संबंधी महत्वपूर्ण प्रथाएं तथा मान्यताएं कौन सी हैं, आपको बताना है यहाँ पे। ठीक है, चौथा क्वेश्चन है यहाँ पे बेसिकली औद्योगिक समाज में परिवार में रूपांतरणों को व्यक्त कीजिए, परिवार के वैकल्पिक प्रकार कौन से हैं। ठीक है, अब मैं यहाँ आता हूँ पांचवें क्वेश्चन पे। पांचवें क्वेश्चन ये रहा आपका परिवार जीवन, इंग्लिश में भी लिखा द कोर, ठीक है, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है। छठा क्वेश्चन ये है आपका छठा, और सातवां क्वेश्चन आपका ये रहा सातवां क्वेश्चन। ठीक है, तो सातवें क्वेश्चन में इन्होंने बोला है आपके परिवार व आत्मीय संबंधों में की समझ ने किस प्रकार इस पाठ्यक्रम इस पाठ्यक्रम का रूपांतरण किया, इस प्रकार एक निबंध लिखिए और इस पर एक निबंध लिखिए। Write an essay on how your understanding of family and intimate relationship transformed this course.
ठीक है। अब यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ 2019 के क्वेश्चन पेपर के ऊपर। 2019 में भी सेवन क्वेश्चन आए थे, ठीक है। यहाँ पे सेकंड सेमेस्टर देखने को मिल जाएगा, फैमिली एंड इंटीमेसी सब्जेक्ट है, पेपर कोड यहाँ पे आपको दिख जाएगा, ठीक है। बोला है सभी प्रश्नों के अंक सामान्य है और किन्हीं चार प्रश्नों के आपको उत्तर देने हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन देखो परिवार से रिलेटेड है, तो आप पढ़ लेना। द फैमिली, यहाँ पे इन्होंने लिखा the family a universal social institution, ये पहले भी आया था तो ये ज़रूर पढ़ लेना। और क्रिटिकली डिस्कस, ठीक है, क्या परिवार सार्वभौमिक संस्था है, आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। दूसरा क्वेश्चन ये रहा आपका, तीसरा क्वेश्चन ये रहा, चौथा क्वेश्चन ये रहा, अब ये रहा आपका पांचवा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन, सातवां क्वेश्चन। पांचवें में बोला है क्या परिवार का हिस्सा होना अन्य प्रकार की सामाजिकताओं का निषेध कर देता है, आलोचनात्मक यहाँ पे आलोचना करनी है। और छठा क्वेश्चन यहाँ पे बंगाली समाज में विवाह के प्रतीकात्मक कार्यों अर्थों का विवेचन कीजिए, ठीक है, discuss the symbolic meaning of marriage in a Bengali society, ठीक है। और बाकी यहाँ पे इन्होंने सातवां क्वेश्चन पूछा है इक्कीसवीं सदी में परिवार किस तरह बदल रहा है, इसका विश्लेषण करना है आपको। Analyse how the family has been changing globally in the twenty first century, ठीक है। तो यहाँ पे सेवन क्वेश्चन है जिसमें से आपको फोर क्वेश्चंस करने हैं ये, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने बता रखा है। यहाँ पे बस आप लोगों को मैं बता दूँ सिलेबस जो है सेम है, सिलेबस में कोई चेंजेस नहीं था, तो इस वजह से मैंने आप लोगों को प्रोवाइड कर दिया है। और बाकी अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप मुझसे इंस्टा पर पूछ सकते हो। और अदर जो सब्जेक्ट्स के क्वेश्चंस पेपर है वो ऑलरेडी मैंने चैनल पर प्रोवाइड कर रखे हैं, तो प्लेलिस्ट जाकर आप चेकआउट कर सकते हो।